Hello friend, welcome to channel knowledge of pharmacy. तो डी फार्म फर्स्ट ईयर का health education and community pharmacy का एक टॉपिक कम्युनिकेबल डिजीज, जिसमें हम आज एसटीडी यानी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज पढ़ते हैं। तो इसको जो है बहुत ज़्यादा स्क्रब कर दिया जाता है क्योंकि जो है इसमें लोग शर्म करते हैं। तो इसके जो है क्या देखेंगे, इसमें जो डिजीज हैं सिफिलिस, गोनोरिया, चैनोर्ड, लिम्फोग्रेनुलोमा वेनेरियम, ग्रेनुलोमा इन ग्रेनुले, ठीक, और एड्स। तो इसमें हमें सिफिलिस और एड्स और गोनोरिया ही पढ़ना है, ठीक। तो इसका काजेटिव एजेंट क्या होता है ये हमें ध्यान देना है, ठीक। तो काजेटिव एजेंट में आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म लिख सकते हैं क्योंकि ये वायरस से होता है, सिफिलिस बैक्टीरिया से होता है, तो इसमें आप माइक्रो ऑर्गेनिज्म लिख सकते हैं। ट्रांसमिशन इसका only by direct sexual contact हमने लिखा है क्योंकि ओनली बाय सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से ही हो सकता है। इसमें होता क्या है कि ये अवेयरनेस तो है ही, अगर डॉक्टर जो है ये डिस्पोजल सिरिंज यूज कर रहे हैं, यूज एंड थ्रो, और ब्लड ट्रांसफ्यूजन जब होता है तभी भी अवेयरनेस है, पहले चेक होगा फिर ब्लड जो है वो जो है डोनेट करते हैं या लेते हैं ब्लड, और इसमें जो है बहुत कम ही चांस रहता है, तो ओनली सेक्सुअल डायरेक्ट ट्रांसमिटेड होता है, ठीक। अब हम देखेंगे इसमें सिफिलिस। तो सिफिलिस, सिफिलिस क्या है, इसका काजेटिव एजेंट ये sexually transmitted cause Treponema pallidum infantil. इसका क्या, ये बैक्टीरिया है ट्राइपोनेमा पोलिडी-, पोलिडियम, तो इंटेनी मतलब शुरुआती रूप में यही इसका जो है काजेटिव एजेंट है। सिम्टम क्या आएंगे, syphilis hard sore in the penis or vulva, vulva. इसमें क्या होगा, पेनिस में यानी सिफिलिस में हार्ड सोर, सिफिलिस में कठोर हो जाएगा, मतलब दर्द होगा, यानी त्वचा में, त्वचा या पेनिस में, त्वचा के पेनिस में दर्द होगा या, या योनि मुख में, तो <clears throat> इसमें जो है दर्द होगा और धीरे धीरे gradually of affect heart, blood vessels and nerve, धीरे धीरे क्या होगा, ब्लड वेसल्स में या नर्व में होगा, ठीक। और इसमें क्या होगा, फोर टू फाइव ईयर, ये जो है फोर टू फाइव ईयर में क्या होगा, धीरे धीरे नर्व, ब्लड वेसल्स और नर्व में भी क्या होगा, पेन होगा।
अब ट्रांसमिशन क्या होता है, कैसे होता है? ट्रांसमिशन सब लोग जान रहे हैं कि जो है इसका ट्रांसमिशन कैसे होता है सब। तो sexual contact with infected person, जो भी इन्फेक्टेड पर्सन है उससे सेक्सुअल कांटेक्ट अगर फिजिकल कांटेक्ट बनाया जाए, ठीक, सेक्सुअल कांटेक्ट बनाया जाए। और <clears throat> congenital congenital syphilis newborn cause by infection from mother the placenta. इसमें क्या होगा, मदर के प्लेसेंटा से, यानी वंशागत जो सिफिलिस होता है, मदर के प्लेसेंटा से न्यूबॉर्न यानी बच्चे में जो है ट्रांसफ़र हो जाता है। प्रिवेंशन एंड कंट्रोल कर कैसे करते हैं, तो इसमें डिटेक्शन यानी पहचान करेंगे आप case of syphilis in the tracking in contact, tracking in contact हम जब पहचान करेंगे सिफिलिस की, और treatment with the drug like P A M R, जो ट्रीटमेंट प्रोफाइलिक्सिक ड्रग जो है ट्रीटमेंट के लिए जो दी जाती है, तो उसमें बेंजोथाइन पेनिसिलिन, पेनिसिलिन ग्रुप और बेंजोथाइन ग्रुप जो है प्रयोग की जाती है। अवॉइडिंग प्रोमेसिन सेक्सुअल कांटेक्ट, हम सेक्सुअल कांटेक्ट को अवॉइड करते हैं जो कि स्वच्छता स्वच्छता से ना हो, उस शख्स को हम अवॉइड करते हैं, स्वच्छ ना हो, ठीक। Use for contraceptive device Nirodh during sexual intercourse, क्या करते हैं, निरोध का यूज करते हैं, एक डिवाइस होती है कंट्रासेप्टिव गर्भ निरोधक, ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स, इंटरकोर्स के दौरान उसको हम यूज करते हैं। Health education about syphilis it problem, health education यानी जानकारी, अवेयरनेस जो है सिफिलिस की प्रॉब्लम को कम कर सकता है। ओके thanks, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।